नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है प्रुसंजीत और आप लोग देख रहे हैं टेक हेल्प दोस्तो आज हम इसे बनाना सिखेंगे ये एक इंस्टेंट आइस मेकर है तो चलिए सुरू करते हैं और इसे बनाना सीख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा एक पेल्टी आर मोडियूल और एक हिट्सिंग प्लेट उसके बाद इस पेल्टी आर मोडियूल के नाप के हिसाब से हम इस हिट्सिंग प्लेट को थोड़ा घिस लेंगे अब हम लेना परेगा थोड़ा सा हीटसिंग पेस्ट उसके बाद इस हीटसिंग पेस्ट को हम इस हीटसिंग प्लेट के उपर ऐसे लगा देंगे अब हम इस पेल्टियार मोडियूल का जो होट साइड है उस साइड को इस हीटसिंग प्लेट के साथ ऐसे लगा देंगे अब हमें लेना पड़ेगा एक 12 भोल्ट PC कुलिंग फैन उसके बाद इस फैन को हम इस हीट सिंग प्लेट के साथ गम से ऐसे लगा देंगे लगाने के बाद इस फैन का नेगेटिव तार हम इस पेल्टियर मॉडियूल के नेगेटिव तार के साथ और इस फैन का पॉजिटिव तार हम इस पेल्टियर मॉडियूल के पॉजिटिव तार के साथ कनेक्ट कर देंगे और दोस्तों देखिए, फैन का ये जो साइड है, ये साइड रहेगा नीचे की तरब अब हम लेना पड़ेगा एक पतला प्लास्टिक का सीट उसके बाद इस प्लास्टिक सीट को हम इसके चारो और गम से ऐसे लगा देंगे अब हम लेना पड़ेगा चार पीस प्लास्टिक का स्टेंड उसके बाद ये चार स्टेंड हम इसके नीचे की तरब गम से ऐसे लगा देंगे ताके नीचे की तरब से गरम हवा बाहर निकल जाए तो दोस्तों ये इंस्टेंट आइस में कर तैयार हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं कर देखते हैं तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एक इंस्टेंट आइस में कर अपने घर पे ही बना सकते हैं तो दोस्तों आज इतना ही आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियाल में तब तक के लिए बाई फ्रेंस एंड थैंक्स फोर वाचिंग झानन के लिए रचिंग